हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे ऑर्गन के बारे में जिसका साइज एक इंसान की मुट्ठी यानी कि उसके फिस्ट के जितना होता है और जिसका टेक्सचर यानी कि छूने में जो काफ़ी मस्कुलर यानी कि काफ़ी तगड़ा होता है। और लोकेशन की बात करें तो लोकेटेड ये होता है एक इंसान के दोनों लंग्स के बीच से थोड़ा सा लेफ्ट साइड में। I think आप समझ चुके होंगे कि मैं किस तरफ इशारा कर रहा हूँ। जी हाँ, आज हम बात करेंगे heart ऑर्गन के बारे में। हम जानेंगे कि ऐसी कौन सी बातें हैं जिसकी वजह से एक जने का heart एक इंसान की पूरी बॉडी में ब्लड को पंप करने जैसा ज़रूरी काम कर पाता है। तो चलिए बात शुरू करते हैं। दोस्तों, heart का ये जो टॉपिक है ये एक काफ़ी कॉम्प्लेक्स टॉपिक माना जाता है क्योंकि ऑर्गन भी ये काफ़ी कॉम्प्लेक्स है। तो इस कॉम्प्लेक्स टॉपिक को आसानी से समझने के लिए हम इसके एक्चुअल डिज़ाइन को स्टार्टिंग में ना यूज़ करते हुए बात हम शुरू करेंगे इसके एक सिंपलर डिज़ाइन से, और उसमें एक एक करके हम डिटेल्स ऐड करेंगे ताकि हम फाइनली जो heart का जो पूरा डायग्राम है उस तक पहुंच पाए। तो बात को शुरू करते हुए हम सबसे पहले ले सकते हैं कुछ ऐसा दिखता ये सिंपल सा कंटेनर जिसको आप heart का डायग्राम मान सकते हैं without any of its details. तो अब इस कंटेनर में PUMPING जो होनी है उसके सामने सबसे पहला चैलेंज ये है कि इसे एक नहीं बल्कि दो तरह के ब्लड्स, एक ऑक्सीजनेटेड ब्लड जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है और दूसरा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड प्रेजेंट होती है। इन दोनों ही तरह के ब्लड्स को इसको पंप करना होता है और ये काम heart को साइमल्टेनियसली करना होता है। अब एक ही कंटेनर दो तरह के लिक्विड्स को एक ही समय पे कैसे साइमल्टेनियसली पंप करे बिना उनके आपस में मिक्स हुए? सिचुएशन डिफिकल्ट लगती ज़रूर है, बट इसको आसान बनाने का एक सिंपल सा तरीका है। अगर आप कॉमन सेंस से सोचेंगे तो आप शायद गैस भी कर पाएंगे। इस सिचुएशन को सॉल्व किया जाता है एक सिंपल सी वॉल के थ्रू जो heart के सेंटर में आती है और ये जो कंटेनर है इसको दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देती है, जिसमें राइट साइड में आ जाता है कार्बन डाइऑक्साइड वाला ब्लड और इस हिस्से को कहते हैं right chamber of the heart, और वहीं पे दूसरे हिस्से में कौन सा आ जाएगा, ऑक्सीजन वाला ब्लड। इसको क्या कह देंगे, left chamber of the heart. तो इस तरह से अब इस कंटेनर में ये दोनों तरह के ब्लड्स एक ही समय पे एग्जिस्ट कर सकते हैं। ये तो हमने समझ ली heart की पहली सिचुएशन की सॉल्यूशन। अब इससे पहले कि हम दूसरी सिचुएशन की बात करें, ये बात जान लो कि heart का जो ब्लड है वो अपने आप में दो एरिया से इंटरेक्ट करता है, जिसमें एक एरिया होता है लंग्स यानी कि फेफड़े और दूसरा एरिया होता है बाकी बचे बॉडी के सारे पार्ट्स। अब heart के इस पूरे स्ट्रक्चर के सामने दूसरा चैलेंज ये है कि इस स्ट्रक्चर में एग्जिस्ट करते दोनों ही चैम्बर्स में ब्लड को आना भी है और इनसे ब्लड वापस बाहर जाना भी है। तो ब्लड के इस आने और जाने का पूरा काम एग्जैक्टली होए तो कैसे पॉसिबल हो पाए? ब्लड के इस पूरे ट्रांसपोर्ट का काम पॉसिबल हो पाता है ब्लड वेसल्स के थ्रू, जो कि एक तरह की ट्यूब्स हैं जो heart से connected होती हैं।
जो इन टोटल तो तीन तरह की होती हैं, जिनकी बात हमने circulatory system topic में भी करी थी, बट यहाँ पे हम सिर्फ उन्हीं वेसल्स की बात करेंगे जो एक्चुअली heart से डायरेक्टली CONNECTED होती हैं। यहाँ पे आती हैं दो तरह की वेसल्स। एक तो वो वेसल्स हैं जो heart तक ब्लड को लेके आती हैं, कहते हैं इनको हैं वेन्स। ये मोटाई में थिन होती हैं क्योंकि ये ब्लड को एक लोअर प्रेशर पे लेके आती हैं heart तक। इनमें पहले आती है ये वाली वेन जिसको कहते हैं पल्मोनरी वेन। नाम इसका लॉजिकल है, पल्मोनरी का मतलब होता है रिलेटेड टू द लंग्स। ये वो वेन हो गई जो ऑक्सीजन रिच ब्लड को लंग्स से heart तक लेके आती हैं। और फिर बिल्कुल ऐसे ही दूसरी तरफ आ जाएंगी वो सारी वेन्स जो कार्बन डाइऑक्साइड रिच ब्लड को बॉडी के सारे पार्ट से heart तक लेके आती हैं, जो कि हैं ये वाली वेन्स। और ये एक नहीं बल्कि दो होती हैं क्योंकि बॉडी में बहुत सारे पार्ट्स हैं। तो बॉडी का जो लोअर हाफ पोर्शन है वहां से एक वेन आती है जिसको कहते हैं लोअर वेन कावा, और बिल्कुल ऐसे ही जो अपर बॉडी में आते पार्ट्स हैं उससे जो वेन आएगी उसको कह देंगे अपर वेन कावा। ये तो बात हो गई वेन्स की। अब इसी के बाद अगर दूसरी तरफ जाएं तो आ जाएंगी वो वाली ट्यूब्स जो ब्लड को heart से दूर लेके जाती हैं, जिनको कहते हैं आर्टरीज, जिसमें पहली आर्टरी की बात कर सकते हैं इस वाली आर्टरी की जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को heart से लंग्स तक लेके जाती है ताकि वो वहां पे वापस ऑक्सीजनेट हो सके। इसके नाम को आप गैस भी कर सकते हो, लंग्स से CONNECTED है तो पल्मोनरी आ जाएगा इसके नाम में, और इसके नाम का दूसरा हिस्सा है आर्टरी, तो इसका नाम हो गया पल्मोनरी आर्टरी। ये वाली आर्टरी तो कौन से चैम्बर में आ गई, राइट वाले चैम्बर में। अब बिल्कुल ऐसे ही लेफ्ट वाले चैम्बर में भी एक आर्टरी आती है जो कि बॉडी की सबसे इंपॉर्टेंट आर्टरी है। इसको अलग से एक स्पेशल नाम दिया गया है, इसको कहते हैं एओर्टा। ये ऑक्सीजन रिच ब्लड को heart से हाई प्रेशर पे बॉडी के सारे पार्ट्स तक लेके जाती है। ये हो गई बात आर्टरीज की, और इसी के साथ बात हो जाती है उन सारी ट्यूब्स की जिनकी मदद से heart ब्लड के ट्रांसपोर्ट का काम कर पाता है। तो हमने heart के डिज़ाइन की दूसरी इंपॉर्टेंट डिटेल भी समझ ली। अब हम चलेंगे heart के डिज़ाइन की तीसरी और आखिरी सबसे इंपॉर्टेंट डिटेल की तरफ, जो एक्चुअली बताती है कि heart PUMPING करता कैसे है। इस पॉइंट पे सवाल ये है कि heart के दोनों चैम्बर्स को ब्लड को रिसीव करने का काम भी करना है और फिर उस ब्लड को जिसको रिसीव किया है उसको सेंड भी करना है। अब इन दोनों ही चैम्बर्स में ब्लड की रिसीविंग भी हो जाए और फिर उसकी सेंडिंग भी हो जाए, ये तभी पॉसिबल है जब ये दोनों ही चैम्बर्स दो पार्ट्स में डिवाइडेड हों। और वो होता है कुछ ऐसे जिसमें एक पार्ट तो हो जाता है अपर पार्ट और एक पार्ट हो जाता है लोअर पार्ट, जिसमें दोनों ही चैम्बर्स के ऊपर वाले दोनों पार्ट्स को कहा जाता है एट्रियम्स और इसी तरह से नीचे वाले दोनों पार्ट्स को कहा जाता है ventricles. और अब इस पॉइंट पे अगर हम किसी एक ही चैम्बर को लेके बात करें, क्योंकि दोनों ही चैम्बर्स में एक ही तरह से होना है ये काम, तो इसमें जो सबसे पहले लेफ्ट चैम्बर में ऊपर वाला पार्ट है यानी कि लेफ्ट ATRIUM, ये सबसे पहले ब्लड को रिसीव करता है फ्रॉम द पल्मोनरी वेन. और काम ये तभी हो पाता है जब ये पार्ट रिलैक्स करता है, यानी कि इसकी मसल्स रिलैक्स करती हैं तो ये ब्लड को रिसीव करता है। और ये ब्लड को रिसीव उस पॉइंट तक करता है जब तक इसमें पूरा ब्लड फिल ना हो जाए। और जब इसमें पूरा ब्लड फिल हो जाता है तो एक नेक्स्ट पार्ट जिसको कहते हैं वेल्व, जो कि ये वाला पार्ट है, ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है और लेफ्ट ATRIUM में प्रेजेंट सारे का सारा ब्लड डंप हो जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में।
ये अब तक का जितना भी मूवमेंट हुआ, इस पूरे मूवमेंट को एक साथ कहा जाता है डायस्टोलिक मूवमेंट, जिसमें बेसिकली heart के लेफ्ट चैम्बर ने ब्लड को रिसीव किया है। अब ये तो हो गया PUMPING का आधा काम। अब बिल्कुल इसी तरह से PUMPING का बाकी आधा काम भी होता है, जिसमें लेफ्ट वेंट्रिकल का जो पोर्शन है वो कॉन्ट्रैक्ट करता है। ऑल्सो इस पोर्शन की मसल्स काफ़ी स्ट्रांग होती हैं क्योंकि इसको PUMPING करनी है, जिसके लिए ज़्यादा ताकत चाहिए, रिलैक्सिंग के लिए उतनी ताकत नहीं चाहिए थी। तो अब जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगी तो क्या होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जो भी सारा ब्लड प्रेजेंट है वो कहाँ चला जाएगा, एओर्टा के पास, और फिर एओर्टा के थ्रू वो चला जाएगा बॉडी के सारे पार्ट्स में। ये हो जाता है PUMPING का दूसरा आधा हिस्सा। और इस पूरे मूवमेंट को जो अब हुआ जिसमें ब्लड की सेंडिंग हुई, इसको कहा जाता है सिस्टोलिक मूवमेंट। इन दोनों ही मूवमेंट्स का जो एक साथ कॉम्बिनेशन है, पहले डायस्टोलिक मूवमेंट फिर सिस्टोलिक मूवमेंट, इस पूरे एक एक्शन को कहा जाता है PUMPING. ये एक पंप हो जाता है heart का, और यही वो चीज़ है जिसको हम हार्ट बीट यानी कि दिल की धड़कन कह देते हैं। और जो ये पूरा काम हुआ लेफ्ट चैम्बर में, बिल्कुल ऐसा ही काम होता है राइट चैम्बर में भी। उसका पोर्शन हम डिस्कस नहीं करेंगे, वो आप अपने आप समझ सकते हैं। अब PUMPING की सारी बात तो हमने सीख ली, लेकिन वेल्व के बारे में एक छोटी सी बात और जानो, और वो ये है कि जब लेफ्ट वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो क्या ऐसा नहीं हो सकता कि जो खून लेफ्ट ATRIUM से आया है लेफ्ट वेंट्रिकल में वो वापस चला जाए? अब अगर यहाँ पे ध्यान दोगे तो देख सकते हो कि वेल्व की डिजाइनिंग ही ऐसी है कि उससे खून वापस नहीं जा सकता, जो कि एक कमाल की बात है कि जिस रास्ते से कोई चीज़ आई थी वो उसी रास्ते से वापस ना जा पाए। अब हमने heart के डिज़ाइन की पूरी बात समझ ली है। ये वो पॉइंट है जहाँ पे हम heart के एक्चुअल डायग्राम को देखने के लिए रेडी हैं। तो heart का जो एक्चुअल डायग्राम है वो कुछ ऐसा दिखाई देता है। अब जैसा कि आप देख सकते हो इसमें बहुत सारे पोर्शंस आप पिछले वाले डायग्राम से मैच कर सकते हो, जैसे कि ये हो गई इसकी वॉल, फिर ये हो गए लेफ्ट एंड राइट एट्रियम्स ऊपर वाले पोर्शंस, एंड ये हो गए नीचे वाले portions ventricles, left ventricle and right ventricle. Difference यहाँ पे बस एक है कि जो हमने आर्टरीज वहाँ पे दिखाई थी नीचे की तरफ से निकलती हुई, वो एक्चुअली heart में ऊपर की तरफ से ही निकलती हैं दोनों की दोनों, जो कि हम यहाँ पे देख सकते हैं। इसी के साथ हो जाती है बात हमारी कंप्लीट इस टॉपिक के ऊपर। टॉपिक को आप बाद में रिवाइज कर सकें उसके लिए आप ये टॉपिक REVISION शीट यूज़ कर सकते हैं, और अगर आप टॉपिक पे खुद को टेस्ट करना चाहते हैं तो आप ये वाली टॉपिक क्वेश्चन शीट यूज़ कर सकते हैं। एंड लास्टली इस टॉपिक के बाद आने वाले नेक्स्ट टॉपिक का लिंक है ये, इसको आप अभी स्टार्ट करते हैं तो बीच में एक ब्रेक ज़रूर ले लें। मिलते हैं अगले टॉपिक में।